हलो गाइस, वेलकम टो आवर यूटूब चैनल टेकनिकल कामरा जी आज की वीडियो में हमाँ यहाँ पे आपको न्यू मोनेटाइजेशन अपडेट बताने वाले है और जो ओल्ड यूटुबर्स है, जो ओल्ड क्रियेटर्स है उनको ये वीडियो जरूर देखना है यूटूब एक न्यूड पॉलेशीस यहाँ पे लाते रहता है हम जैसे क्रियेटर्स के लिए अब यहाँ पे कलकी ही बात है और यहाँ पे जो न्यू अपडेट आई है यूटूब से इमेल में वो update यह है कि पहले जो है क्या होता था अगर आपका channel monetization नहीं होता नहीं अगर आपने creator जो है complete नहीं किया था monetization का यानि कि 4000 घंटे का watch time और 1000 subscribers अगर आपने complete नहीं किया था तो तब भी जब है आप जो है अपने channel पे monetization को enable कर सकते थे enable का option वहाँ पे आपको रहता था और उसको आप click करके अपना जो channel का monetization है उसको review में भेज देते थे ठीक है अगर आपका creator पहले complete भी नहीं होता था तब भी आप अपने channel को monetization को enable करके review में भेज देते थे और वहाँ पे review होता था आपका channel जब तक आपका channel जो है complete नहीं होता था criteria तब तक जो है आपके channel पे monetization on नहीं होता था लेकिन अभी जो update आई है YouTube से वो ये update है कि आप जो है अभी जब तक 4000 घंटे का watch time और 1000 subscribers अपने channel पे complete नहीं करते है तब तक आप अपने channel पे monetization को enable नहीं कर सकते है और जब आप जो है review में अगर आप भेजना चारे तो 30 days के अंदर YouTube एक time दिया है उसके अंदर ही आपके channel को जो है 4000 घंटे का watch time हो जाना चाहिए और 1000 subscribers complete हो जाना चाहिए जब अगर आप जो है पहले ही enable पहले ही जो है आप review में भेज देते हो और अगर आपका YouTube जब review करता है आपका channel monetization का criteria जो है 4000 घंटे का watch time और 1000 subscribers वो अगर YouTube की तरफ से 1 month में review जब करता है वो complete नहीं हुआ यानि कि 365 days वो ही यह पुराना जो rule है YouTube का वो ही है अभी तक कोई इसमें changes नहीं आए भोजने यह समझ रहे कि जो है अब सिर्फ 1 month में पहले 365 days में YouTube का जो criteria था वो complete करना था लेकिन अभी भी वैसीच है लेकिन भोजने यह confused है कि 1 month में 365 days जो है पहले criteria था लेकिन अभी जो है 1 month में आपको 4000 watch hours complete करना है और 1000 subscribers complete करना है यह बिल्कुल घलत है ऐसा कोई भी YouTube का rule नहीं आया आप जो है यहाँ पर परेशान मत होई है कोई भी ऐसा rule नहीं है कोई एक छोटी सी update यही आए कि आप जो है अभी चैनल को enable monetization को enable नहीं कर सकते है जब तक आपका criteria जो है 4000 गंटे क watch time और 1000 subscribers complete नहीं होते तब तक आपके जो चैनल पर monetization का जो tap था उस पर enable का option नहीं आएगा तो यह जो है चोटी सी update आई है YouTube से बहुत जने confused है कि क्या हमें जो है 1 month में ही complete करना होगा अभी monetization का eligibility criteria है 4000 गंटे का watch time और 1000 subscribers ऐसा कुछ भी नहीं है जो पहले का rule था YouTube का monetization का 4000 गं 365 days में यानि कि पीछे के 365 days one year में ही complete करना होगा वो ही अभी जो है rule है YouTube का परेशान मत होई है लेकिन पहले क्या होता था जो है enable का option आप जो है इसको enable कर सकते थे monetization को और review में भेज सकते थे आपका eligibility criteria complete भी नहीं हुआ तब भी आप भेज सकते थे लेकिन अभी आप भेज न को ज़रूर शेर करें अगर आप हमारे चैनल पर नियू है तो subscribe करके bell icon को press कर दीजिए ताकि आपको मेरे new notifications आपको हमेशा मिलते रहे तीके कोई भी अगर YouTube की दोट है आपको YouTube की information पूछना है तो आप मुझे comment में भी जो है पूछ सकते है अगर आप मेरी मदद भी करना चा आप आप हमेशा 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 हमे